Hello दोस्तों, मैं राहुल स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel the online life में, जहां मिलता है आपको Online soulution. दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा Mazagon Dock shipbuilders limited की नई वैकेंसी के बारे में, जिसके लिए आप Online अप्लाई कर सकते हैं। तो Online अप्लाई कैसे करना है और लास्ट डेट क्या है, कितनी पोस्ट है, कितनी सैलरी मिलेगी, पूरी डिटेल आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर आप नए चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमेशा अपडेट रहें, क्योंकि हम ऐसी ही नई नई वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं पहले आपको नोटिफिकेशन बताने वाला हूँ, एडवर्टाइजमेंट बताने वाला हूँ, उसके बाद फिर Online अप्लाई कैसे करना है, कहाँ पर आपको क्या टाइप करना है, पूरी डिटेल मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं Mazagon Dock shipbuilder limited, Bharat सरकार का उपक्रम जिसको बोलते हैं, कर्मचारी पद में तीन वर्षों की अवधि के लिए अनुबंध आधार पर नियुक्ति के हेतु भर्ती, यह अवधि अतिरिक्त एक प्लस एक वर्ष के लिए बढ़ाई जा सकती है। मतलब ये जो वैकेंसी है तीन वर्ष के कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहेगी और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नॉन एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी है, फिक्स टर्म यहाँ पर है। इसका एडवर्टाइज नंबर आप देख सकते हैं M D L H R R E C N E ninety three two thousand twenty one. तो ये एडवर्टाइज नंबर है, इसको आपको ध्यान रखना है। Application are invited from Indian national for the following eligible and interested candidate are required to apply online. Online application open from ग्यारह जून इक्कीस एंड क्लोज ऑन चार जुलाई दो हज़ार इक्कीस। तो ग्यारह जून से स्टार्ट हो चुके हैं और चार जुलाई इसकी लास्ट डेट है। आप चार जुलाई तक ये फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूरी डिटेल दी है, कितनी vacancy, category wise total vacancy कितनी है, क्या पोस्ट का नाम क्या है, यहाँ पर पूरी डिटेल दी है। तो आपको इसको जो है एडवर्टाइजमेंट में आप इसको देख सकते हैं। मैं यहाँ पर टोटल वैकेंसी आपको बता देता हूँ, टोटल वैकेंसीज कितनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टोटल वैकेंसी है वो है तेरह सौ अट्ठासी। जी हाँ दोस्तों, एक हज़ार तीन सौ अट्ठासी टोटल यहाँ पर वैकेंसी निकली, जिसके लिए आप Online अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर टोटल वैकेंसी की बात हो गई। अब हम इसमें बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन वगैरह, बाकी जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है उसकी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वालिफाइंग रिक्वायरमेंट। तो यहाँ पे जैसे एसी रेफ्रिजरेटर मैकेनिक के लिए पास्ट एसएससी और equivalent examination conduct by a board recognized by the government and national apprentice certificate. ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास एसएससी होना चाहिए, उसके साथ में नेशनल अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी तरह यहाँ पर हर एक पोस्ट के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन दी है कि किस क्वालिफिकेशन के लिए कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ये एडवर्टाइजमेंट आपको पहले पढ़ लेना है, उसके बाद अप्लाई करना है Online, और आपकी जो क्वालिफिकेशन रहेगी उसके हिसाब से आपको पोस्ट चूज़ करना है। ठीक है, तो एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कहाँ से करना है वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँ तो आप आगे बता दूंगा। तो आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखते रहना है और लाइक ज़रूर करते चलें। अब हम यहाँ पर बात करते हैं देखिए हमने यहाँ पर लास्ट डेट की बात कर ली, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए वो हमने यहाँ पर आपको बता दिया। उसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं एक्सपीरियंस की, इसमें एक्सपीरियंस कितना चाहिए। तो आपका जितना एक्सपीरियंस रहेगा उसके हिसाब से आपको यहाँ पर मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे शिप बिल्डर इंडस्ट्री का आपको कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। अगर आपका यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है वो छः साल या उससे अबव रहेगा तो यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स आपको मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कितना एक्सपीरियंस के हिसाब से कितना मार्क्स मिलेगा वो यहाँ पर लिस्ट दी है। अगर आपका एक्सपीरियंस एक साल से अधिक और दो साल तक है तो आपको दस मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे। दो साल से तीन साल का अगर आपका एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर बारह मार्क्स आपको मिलेंगे। तीन साल से लेकर चार साल तक का है तो आपको चौदह और चार से पाँच का है तो सोलह और पाँच से छः का है तो आपको अट्ठारह मार्क्स मिलेंगे और छः से ऊपर का है तो आपको यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स दिए जाएंगे। सैलरी की हम यहाँ पे बात करें तो ग्रेड स्किल्ड वर्कर के लिए यहाँ पर सत्रह हज़ार से लेकर चौंसठ हज़ार तीन सौ साठ रुपये की पर मंथ की यहाँ पर सैलरी दी जा रही है। और सेमी स्किल्ड के लिए यहाँ पर तेरह हज़ार दो सौ से लेकर उनपचास हज़ार नौ सौ दस रुपये पर मंथ की यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। एज लिमिट की हम बात करें तो मिनिमम जो एज है वो अठारह साल होनी चाहिए और जो मैक्सिमम एज है वो अड़तीस साल होनी चाहिए। अगर अठारह से अड़तीस साल की यहाँ पर एज है आपकी तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर रिटन टेस्ट होगा जिसका यहाँ पे सिलेबस भी दिया है, ये आप एडवर्टाइजमेंट में देख सकते हैं। इसका नोटिफिकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। और इसके साथ आपका जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको डॉक्यूमेंट क्या-क्या चाहिए यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, टेंथ क्लास की मार्कशीट, अप्रेंटिस सर्टिफिकेट या फिर आपको यहाँ पर स्किलिंग सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट आपको चाहिए। और उसके बाद आपका जो आईटीआई वगैरह है तो आपको यहाँ पर आईटीआई डिप्लोमा सर्टिफिकेट भी चाहिए। तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट है तो इनको आपको जो है अपलोड करना पड़ेगा। अब यहाँ पे लिखा है how to apply, apply कैसे करना है तो वो मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को ध्यान से लास्ट तक ज़रूर देखते रहिए। तो अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको माजगांव डॉक शिप बिल्डर की ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ पर जाना है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप वहाँ से क्लिक करके डायरेक्ट अप्लाई ऑनलाइन वाले फॉर्म पर ही पहुँच जाएंगे, डायरेक्ट उसी पेज पर आपको वो लिंक रिडायरेक्ट कर देगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन भर्ती, जिसको बोलते हैं ऑनलाइन रिक्रूटमेंट। अगर आपके पास ऑलरेडी यहाँ पर यूज़र नेम पासवर्ड है तो आप यहाँ पर यूज़र नेम पासवर्ड डालकर लॉगिन कर सकते हैं। अगर नहीं है तो फिर आपको यहाँ पर नया अकाउंट बनाना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप नया अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा नया खाता बना या फिर क्रिएट न्यू अकाउंट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने खोलकर आएगा, जिस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है, जिसको हिंदी में बोलते हैं पंजीकरण। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको संबोधन यहाँ पर चूज़ कर लेना, जो भी आपका मिस्टर मिसेस मिस जो भी है। उसके बाद फर्स्ट नेम आपको लिखना है, फिर मिडल नेम, फिर लास्ट नेम यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालना है, जो भी आपका जेंडर है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पर प्राइमरी ईमेल ईमेल आईडी डालना है, फिर मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर यस नो करके सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट कर देंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा।
तो जैसे ही आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आपको यहाँ पर मैसेज आ जाएगा registration successful, validation link is send to your register email ID. तो आपके जो रजिस्टर ईमेल आईडी है उस पर एक लिंक इन्होंने सेंड की है, इसको आपको ओपन कर लेना है मेल आईडी को, और वहाँ पर आपको क्लिक here का एक ऑप्शन रहेगा। तो जैसे आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड वहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, अब जो यूज़र नेम पासवर्ड आपको दिया जाएगा उस यूज़र नेम पासवर्ड से आपको पहले लॉगिन करना है, उसके बाद ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो आपने जो भी रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो भी ईमेल आईडी आप दे वो सही सही यहाँ पर डालें, नहीं तो आपके पास मेल नहीं आ पाएगा। अब जो भी यूज़र नेम और पासवर्ड आपकी मेल पर आया है वो आपको यहाँ पर डाल देना है और ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है ये कैप्चा यहाँ पर फिलअप कर देना है। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड डाल देते हैं और कैप्चा फिलअप कर देते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करते चले और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करते चलें, ताकि हम जो भी वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाएगा और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हम कैप्चा डाल देते हैं। जैसे ही कैप्चा यहाँ पे डालेंगे उसके नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सबमिट का, ठीक है, या फिर आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। तो जैसे लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद जो भी पोस्ट यहाँ पर निकली उनकी पूरी लिस्ट रहेगी। आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जो आपकी क्वालिफिकेशन है उसके हिसाब से आपको पोस्ट सिलेक्ट करना है यहाँ सर। और पोस्ट सिलेक्ट करने के लिए आपको जो पोस्ट का नाम लिखा है वहाँ पर एक छोटा सा बिंदु है, उस पर चेक लगाना है और यहाँ पर क्लिक कर देना है। ठीक है, व्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो पोस्ट आपने सिलेक्ट की है उसकी पूरी डिटेल यहाँ पर खुलकर आ जाएगी। पोस्ट का नाम, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कितना एक्सपीरियंस चाहिए, इसमें ये आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए अगर एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके नीचे एक ऑप्शन है नया आवेदन, इस पर क्लिक करें। यहाँ पर एक चेक बॉक्स है, इस पर क्लिक करें और फिर यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक कर दें। जैसे यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा जिसमें आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है। एक ऑनलाइन फॉर्म खुलकर आ जाएगा जिसमें आपको पर्सनल डिटेल डालनी है, एजुकेशन डिटेल डालनी है और फिर वर्क एक्सपीरियंस डालना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और फिर यहाँ पर पेमेंट कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे चलिए आप पर्सनल डिटेल में आपको अपना बेसिक इन्फॉर्मेशन डालना है, जैसे फादर नेम, मदर नेम और यहाँ पर ईमेल आईडी वगैरह तो आपको बाय डिफॉल्ट रहेगा। मैरिटल स्टेटस यहाँ से डालना है, आप शादीशुदा है या फिर अनमेरिड है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना state, domicile state, district choose कर लेना है। फिर आपको अपना एड्रेस डालना है। ठीक है, तो एड्रेस आप जो भी आपका एड्रेस आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी में लिखा है वो एड्रेस आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर सेंटर भी आपको चूज़ कर लेना है, कहाँ कौन से सेंटर से आपको एग्ज़ाम देना है। ठीक है, जो आपके ज़्यादा नज़दीक नज़दीक रहे वो आपको यहाँ पर चूज़ कर लेना है। फिर आपको एलिजिबिलिटी यहाँ पर चेक कर लेना है, आपको एलिजिबल है या नहीं है। उसके बाद आपको करस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पर डालना है, जो भी आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस है जहाँ आप फिलहाल रह रहे हैं, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आपको सेकंड ऑप्शन आता है एजुकेशन क्वालिफिकेशन का, तो जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन वो आपको डालना है। फिर आपको अपना वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पर शेयर करना है। फिर आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जिसमें फ़ोटो, साइन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की फ़ोटोज़, आइडेंटिटी प्रूफ सारे अपलोड कर देना है। और फिर आपको अपना जो है पेरेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डालना है। जैसे आप यहाँ पेरेंट इन्फॉर्मेशन डालेंगे तो आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा और आप Online फॉर्म भर पाएंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक।